Good evening my dear students. Student, जैसा कि आप सभी को पता है कि मुकेश Lal Coaching Classes आप सभी को ऑनलाइन R.S AGGRAWAL का सॉल्यूशन दे रहे थे। अब इसमें हम आपको क्वेश्चन नंबर टेन तक करवा चुके थे ऑलरेडी फिफ्टीन चैप्टर का, यानी कि TIME AND WORK का। आज से हम आप लोग को TIME AND WORK का क्वेश्चन नंबर इलेवन करवाने जा रहे हैं। तो देखिए my dear, ये जो क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कह रहा है वो ध्यान से पढ़िए क्या कह रहा है। इसमें कह रहा है ए किसी कार्य को अठारह दिनों में, ए जो है एक व्यक्ति किसी कार्य को अठारह दिनों में कर सकता है, जबकि बी उसी काम को, जबकि बी बीस दिनों में तथा सी तीस दिनों में पूरा कर सकता है। तो आपको हम बता चुके हैं, सबसे पहले जो भी डेटा रहता है उसको लिख लिया जाता है। तो देखिए नीचे में हमने लिख लिया, तो क्या लिख लिया हमने कि ए देखिए अठारह दिन में कर रहा है, बी यहाँ पे बीस दिन में कर रहा है और सी से तीस दिनों में कर रहा है। और हम आपको ये भी बता चुके हैं कि इन सभी का एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम क्यों लेंगे? ताकि आपको पूरा यूनिट पता चल जाए, पूरा काम पता चल जाए कि मुझे पूरा काम करना कितना है। तो इससे आपको क्या होगा, पूरा काम पता चल जाएगा my dear मुझे टोटल यूनिट करना कितना काम है। तो जब अठारह का, बीस का और तीस का एलसीएम लेंगे आप तो एक सौ अस्सी आ जाएगा। अब एक सौ अस्सी जैसे ही आ गया तो ये मुझे टोटल काम हो गया जो कि मुझे एक सौ अस्सी करना है। अब एक सौ अस्सी काम करना है, एक करेगा अठारह दिन में, तो एक सौ अस्सी काम करने के लिए एक दिन में उसको कितना काम करना पड़ेगा, तो एक सौ अस्सी को अठारह से भाग लगा दिए तो आ गया आपका दस, यानी कि ये दस जो आया आपका वो आया एक का एक दिन का काम। उसी प्रकार से जब एक सौ अस्सी में बीस से भाग लगाएंगे तो आपका आ जाएगा नौ। ये नौ क्या है तो बी का एक दिन का काम है, और ये छः क्या है तो सी का एक दिन का काम है। आगे कह रहा है my dear, आगे कह रहा है कि बी तथा सी उस काम को मिलकर स्टार्ट करते हैं। मतलब स्टार्टिंग में देखिए हमने यहाँ फ्रेम में आपको बताया यहाँ पे कि बी तथा सी स्टार्टिंग में स्टार्ट किया और आराम करते हैं, किंतु दो दिन के बाद वे कार्य छोड़कर चले जाते हैं। दो दिन तक कार्य किए हैं, तो देखिए नीचे में हमने बटा में टू लिख दिया। शेष कार्य को पूरा करने में एक कितना समय लेगा, तो देखिए my dear हमने यहाँ पे फ्रेम में आपको क्या हुआ है, एक ऊपर में लिख दिया, नीचे में कितना दिन काम करेगा वो वो मुझे पता नहीं है, वही तो निकालना है। तो देखिए यहाँ पे आप देखिए बी एक दिन में कितना काम कर रहा है तो नौ काम कर रहा है, सी एक दिन में कितना कर रहा है छः काम कर रहा है, नौ छः कितना हो गया पंद्रह काम, यानी कि बी और सी मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे तो ये देखिए पंद्रह काम करेंगे। उसी प्रकार से इन दोनों को मिलकर दो दिन तक काम करना है तो दो दिन में ये कितना काम कर लेगा तो पंद्रह गुना दो यानी कि तीस काम पूरा कर लेंगे। टोटल काम मुझे देखिए करना था एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में से तीस काम हो गया, टोटल काम बचा कितना तो एक सौ पचास काम मेरा और बच गया my dear, जो कि ए को करना है, क्योंकि बी और सी तो छोड़कर चला गया काम, तो बचा कौन तो ए बचा, तो ए को एक सौ पचास काम करना है।
अब देखिए ए जो है एक दिन में ऊपर देखिए कितना काम कर रहा था, यहाँ पे देखिए 10 काम कर रहा था एक दिन में, तो 150 काम करने के लिए कितना दिन टाइम लगाएगा, 150 बटा में 10 यानी कि 15 दिन, द राइट आंसर। तो 15 दिन, ऑप्शन नंबर कैट आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए my dear question number 12 की तरफ बढ़ते हैं। 12 कह रहा है, कलर इसको हम चेंज कर लेते हैं, ब्लैक कलर से लिखा हुआ है, कह रहा है कलर कि ए बी तथा सी एक कार्य को क्रमशः 6 घंटे, 4 घंटे तथा 12 घंटे में समाप्त करते हैं। यानी ए देखिए किसी काम को 6 घंटा में, बी 4 घंटा में और सी जो है वो 12 घंटा में करता है। सबसे पहला काम है आपका टोटल यूनिट निकालना, टोटल काम निकालना कि टोटल काम मुझे करना कितना है। इसके लिए आपको ए का, बी का, सी का यानी कि 6 4 12 का एलसीएम लेना पड़ेगा, जो कि एलसीएम आपका 12 आ जाएगा। देखिए my dear 12 जैसे ही आ गया ये टोटल काम आ गया। अब आपको निकालना पड़ेगा कि ए एक दिन में कितना काम करेगा। तो ये जो है देखिए छः का छः दिन में 12 काम कर रहा है, तो एक दिन में 2 काम करता होगा। और बी जो है 4 दिन में 12 काम कर रहा है, तो एक दिन में 3 काम करता होगा। उसी प्रकार से सी देखिए 12 दिन में 12 काम यानी कि एक दिन में एक काम। तो इस प्रकार से देखिए ये 2 क्या है, तो ये है 2 ए के एक दिन का काम, ये 3 क्या है बी का एक दिन का काम, ये सी क्या है सी का एक दिन का काम। इस प्रकार से ए का एक दिन का काम 2 हो गया, बी एक दिन में 3 काम करेगा और सी एक दिन में 1 काम करेगा। तो तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेगा, तो 2 1 3 3 2 और 1 यानी कि 3 2 5 1 6 काम। ये छह छह काम क्या है, तीनों मिलकर एक दिन में करेगा। अब सवाल कह रहा है कि तीनों मिलकर इस कार्य को कितने घंटे में पूरा करेंगे। हालांकि देखिए घंटा दिया हुआ था, हम बार बार आपको दिन बोले हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ भी देखिए दिन है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, दिन बोलिए घंटा बोलिए, आंसर तो आपका घंटा में दिया हुआ है। तो देखिए my dear यहाँ पे आपको टोटल 12 काम करना है और एक दिन में 6 काम कर रहा है, तो 12 काम करने के लिए कितना टाइम लगेगा, यहाँ पे देखिए बारह बटा छः यानी कि 2 घंटा, 2 घंटा बोलिए, अगर दिन में रहता तो दिन बोलिए, यानी कि 2 घंटा। Option number A is the right answer. आइए my dear question number 13 देखते हैं। 13 में कह रहा है, देखिए ये भी बड़ा आसान सवाल है, कह रहा है कि एक पुरुष, एक स्त्री और एक लड़का मिलकर एक काम को 3 दिन में पूरा कर सकते हैं, मतलब तीनों व्यक्ति मिलकर, मैन, वोमेन और चिल्ड्रेन। यदि एक पुरुष अकेला इसे 6 दिन में तथा एक लड़का अकेला इसे 18 दिन में पूरा करता है, देखिए मैन 6 दिन दे दिया, और जो लड़का है वो अठारह दिन में पूरा करे, तो एक स्त्री अकेले इसे कितना दिन में पूरा करेगी। तो देखिए my dear, इसके लिए आप कैसे निकाल सकते हैं। देखिए एक आदमी, एक लड़का और एक औरत मिलकर किसी काम को तीन दिन में, एक आदमी उसी काम को देखिए छह दिन में पूरा कर रहा है और एक बी जो है उसी काम को देखिए अठारह दिन में कर रहा है। तो सबसे पहले इसका एलसीएम लीजिएगा तो अठारह आ जाएगा। अठारह क्या आ गया, टोटल यूनिट, यानी टोटल मुझे काम करना कितना है। अब देखिए my dear, यहाँ से जब ए बी सी यानी मैन, वोमेन और बॉय मिलकर तीन दिन में कर रहा था, टोटल अठारह काम करने के लिए एक दिन में कितना काम करना पड़ेगा, तो छह काम। उसी प्रकार से एक आदमी को एक दिन में तीन काम करना पड़ेगा और एक लड़का को एक दिन में एक काम करना पड़ेगा। ये छह क्या है, तीनों मिलकर एक दिन में काम करेगा। ये तीन क्या है, ये मैन का एक दिन का काम, ये एक क्या है, बॉय का एक दिन का काम। अब देखिए लड़का और आदमी ए मिलकर एक दिन में देखिए चार काम कर रहा है, चार काम कर रहा है, क्योंकि ये लड़का है, ये आदमी है तीन और लड़का का एक, तीन और एक चार काम हो गया। और जबकि एक लड़का, एक औरत और एक आदमी उसी काम को देखिए छह दिन में करते हैं। तो यहाँ से निकाल सकते हैं ये छः छः एक दिन का काम है, तो टोटल एक दिन में कितना करेगा, तो दो काम करेगा। ये दो काम कौन करेगा, तो अकेली औरत करेगी। आपसे पूछा है कि औरत टोटल कितना दिन में काम को समाप्त कर देगी, तो औरत एक दिन में देखिए जो लेडीज है वो दो काम कर रही है, तो पूरा का पूरा अठारह काम करने के लिए मुझे कितना टाइम लगेगा, तो अठारह बटा में दो यानी कि नौ दिन का टाइम लगेगा। चलिए my dear, ठीक है, आज के लिए आपको ये तीन सवाल देखिए, बाकी का हम आपको लेकर आएंगे, बाकी का सवाल भी आपको R.S AGGRAWAL का टोटल सॉल्यूशन करवाएंगे। एक्चुअली क्या होता है, एक वीडियो में देने में वीडियो का लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो आपको थोड़ा थोड़ा पार्ट करके देते जा रहे हैं। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए। All the best, take care, thank you.